नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चनल बोल्ड स्काई में सेलिब्रिटी इस अपनी सुन्दरता का ध्यान रखने के लिए एक से एक महेंगे प्रोड़क्ट का इप्योग करती है लेकिन हम जैसे कॉमन लोगों के लिए इतने महेंगे प्रोड़क्ट खरीदना मतलब अपने घर का बजट बिगाडने जैसा है इसलिए हमें चाहिए कुछ ऐसे प्रभावी और सस्ते इंग्रीडियंट्स जो हमारी त्वचा को तो सेलिब्रिटी जैसा सॉफ्ट और सुन्दर बनाए लेकिन हमारा बजट भीना बिगाड़े तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे एक ऐसा घरलू नुसका जिसे आपना कर हमारी दादी नानी बुढ़ापे में भी गलो करती थी यानि यह नुसका हमारी पुरानी पीडियों के अनुभव पर अधारत है अब ऐसा मौसम आ चुका है जिसमें आप दिन में दो बार नहाना पसंद करती हैं एक सुभा को और एक रात को सोने से पहले तो दिन में दो बार स्नान करते समय आप एक बार साबुन का उपयोग करें या पताई गई विधी से नहाए ऐसा करने से आपकी तवचा पर केमिकल्स का प्रभाव भी कम होगा और नेचुरल ओइल्स का ग्लो भी स्किन पर दिखेगा तो चलिए बताते हैं आपको नहाथे समय बेसन का इस्तिमाल करना आपकी स्किन के लिए कितना फायदिमन है नहाद है समय आप बेसन का तीन प्रकार से उप्योग कर सकती हैं. पेहरा तरीका है कि आप बेसन को कटोरी में लें और शरीर को डीला करने के बाद इस बेसन को अट उचा पर रगड़ें। दूसरा तरीका है कि आप बेसन को गुलाब जल में घोल कर पेस्ट बनाएं, इस पेस्ट को पूरे शरीर फरस्क्रबिंग करते हुए सफाई करें। जबकि दीसरा तरीका है कि आप बेसन को दूद में घोल कर इसका पेस्ट बनाए और चेहरे और गर्दन के साथ पूरे शरीर फर स्क्रब की तरह लगाए और फिर स्नान कर लें यदि आपकी तोचा ओईली है तो आप बेसन पाउडर या बेसन और गुलाब जल के पेस्ट का अपयोग करें और यदि आपकी तोचा ड्राय है तो बेसन का दूद के साथ पेस्ट बनाकर अपनी बॉड़ी पर लगाए ये तीनों ही तरीके सेंसिटेव तोचा पर अपयोग क बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि साबून के कैमेकल तोचा से उसके जरूरी ओयल को भी निकाल देते हैं जबकि बेसन पाउडर तोचा में अतरिक्ट सीबम बनने की प्रक्रिया को नैचरली कंट्रोल करने का काम करता है ये सभी प्रकृतिक चीज़ें आपकी त खार आता है तो दोस्त हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमिट में चुरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा रगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले प्रुपने हैं